अब सभी का बहुत-बहुत स्वागत हैं बच्चों यह क्लास 5 का मैथ है चाप्टर 8 एक्सरसाइज 50 खाफी इजी एक्सरसाइज है यहां पे एड दिया हुआ है लेकिन इसी एक्सरसाइज में आपको एड सब्ट्रेक्ट और मल्टिप्लाए आगे मिलेगा एक्सरसाइज 50 का क्वेश्चन नमबर 11 यह लास्ट क्वेश्चन है और यह सब्सट्रेक्ट करने के लिए यहां पे दिया हुआ है तो यहां पे ध्यान देंकि यहां फ्रॉम लिखावा है फ्रॉम मतलब हो गया कि सबसे पहले उपर में आपको इसको लिखना है उसके बाद नीचे में इसको कि यहां फ्रॉम मतलब उपर इसको नीचे इसको इस तरह से हम लोग इसको सब्टेक्ट करेंगे तो यहां पे मैं करके आप लोग को दिखा देता है इस तरह से यहां पे हम लोग लिखेंगे 75 रूपीज 80 पैसे 18 रूपीज 9 पैसे 9 नहीं वहां पे दिया हुआ इस तरह से 27 और यहां क्या हो जागा यहां कोई पैंच चलिया हुआ नहीं है तो यहां पे यहां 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 से लिए तो 15 हो गया तो बच्चाएगा 7 और यहां पे हो गया 6 6 में से 5 तो 6 में 7 तो 5 तो यहां पे 5 हो गया तो मतलब 57 रूपीज 71 पैसे तो यह हो जाएगा इसका आंसर बी पार्ट लेते हैं हम लोग question number 11 का यह भी पार्ट है और इसको माइनस करना तो यहां पे है 130, 123 पैसे 49 पैसे सुब से पहले हैँ 8 है तो यहां माकस होने वहाई नहीं है तो इसमें से चैक फेयरिते हैं तो कितना हो गया यहां 18 हो गया नाइन होता है तो नाइन यहां पे हो गया यहां पैसे लिख लेते हैं लोग पैसे और यहां पे हो गया फाइव तो यह तो माइनस होगा नहीं तो यहां क्या करेंगे यहां से लेंगे पैंचा तो यहां टू रह गया चलिए यहां पे लिख लेते हैं और यहां से यहां फाइ नहीं है यहां से लिए 11 हो गया 11 में से 4 गया तो 7 411 होता है यह और यहां पी 0 हो जाएगा मतलब 73 रुपीज 89 पेसे और यह अंसर यह हो जाएगा और इसी के साथ exercise 50 complete हो गया है तो इसके आगे पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलेंगे exercise 51 पे